हेलो दोस्तों, आप सभी को बात करेंगे यहाँ पर डिक्सन टेक्नोलॉजी के बारे में। इस कंपनी में एक ऐसी latest news आ चुकी है दोस्तों, जिसके बारे में खुद कंपनी के जो एमडी है, मैनेजिंग डायरेक्टर अतुल लाल, उनके तरफ से कंपनी से रिलेटेड काफ़ी बड़े यहाँ पर अनाउंसमेंट देखने को मिलते हैं, जिसका फ़ायदा आप सभी को मिलेगा। अभी देखिए, जिनके पास यहाँ पर शेयर्स अवेलेबल है और काफ़ी निवेशक ऐसे भी कमेंट कर रहे थे कि सर हम इसमें एवरेज करें क्या, काफ़ी दिनों से ये जो स्टॉक एक लिमिट में चल रहा है, गिरावट में अभी मिल रहा है। तो बिल्कुल आप पॉइंट टू पॉइंट समझना कि कंपनी तरफ से कौन से ऐसे डिसीजन और कौन से यहाँ पर पॉइंट आगे रखे जा रहे हैं, बोल तो प्रेजेंट किए जा रहे हैं, जिससे हमको यहाँ पर कमाई के चांसेस आगे देखने को मिलेंगे। क्योंकि देखिए, जो कंपनी को चलाने वाले पर्सन होते हैं उनको ही कंपनी के बारे में सबसे ज़्यादा पता होता है। बाहर के लोग यहाँ पर कितना भी कुछ भी कहने दो, बट कंपनी को जो चलाते हैं उनको ही सब कुछ जानकारी कंपनी के अंदर की बाहर की दोस्तों सभी अवेलेबल हो जाती है उनके पास। तो स्टार्ट कर लेते हैं डिटेल्स और क्या यहाँ पर बताया उसको भी स्टडी करेंगे। आपको वीडियो अच्छा लगे, एफर्ट पसंद आए तो प्लीज़ दोस्तों लाइक सब्सक्राइब करना और यहाँ पर आपके रिकमेंडेशन ज़रूर कमेंट में बताइए। कोई यहाँ पर इशू वगैरह, यहाँ पर आपको कोई प्रॉब्लम stock market से रिलेटेड या कोई कंपनी से जुड़ी हुई इंफॉर्मेशन चाहिए तो ज़रूर बताना। अब यहाँ पर अभी आज का परफॉर्मेंस डिक्सन टेक्नोलॉजी का देखेंगे तो काफ़ी अच्छी तरीके से इम्प्रूवमेंट इसमें देखने को मिली है, वो भी यहाँ पर डेढ़ परसेंट के करीब। अब यहाँ पर आप बोलेंगे सर डेढ़ परसेंट क्या बहुत ज़्यादा हो गया क्या? बिल्कुल कहूँगा, नॉर्मली ना परफॉर्म करने से अच्छा परफॉर्म करना काफ़ी कुछ यहाँ पर सिखाता है और समझाता भी है। कंपनी ने बिल्कुल यहाँ पर काफ़ी दिनों से डाउन ट्रेंड दिखाया। हम तो कह सकते हैं कि पूरे एक साल से कुछ भी कमाई नहीं है, पूरा यहाँ पर निगेटिव रिटर्न है। जिसने भी यहाँ पर, मैं आपको बताना चाहूँगा, एक साल पहले जनवरी 2021 को ख़रीदा है, तब से अब तक चार्ट पैटर्न देखेंगे तो अभी भी लोग यहाँ पर 17% माइनस में है। ये सिचुएशन जो रियलिटी वो बताना मेरा काम है। आपको ऐसा नहीं कि खाली अच्छी चीज़ें प्रेजेंट की जाए, ऐसा नहीं दोस्तों। देखना ज़रूरी है कि आपको कितना भी अच्छा, कितना ही क्वालिटी का शेयर रहने दो, उसमें टाइम देना पड़ता है। ये बात सीखने को मिलेगी। हम जो प्रोसेस से जा रहे हैं वो प्रोसेस से जो आप बनेंगे वो काफ़ी वैल्यूबल पर्सन बनेंगे और वही मैं आपको बनाने की कोशिश करूँगा। अभी देखिए डिक्सन टेक्नोलॉजी में जो आपको अभी वैल्यूबल चीज़ें दिखाई देगी वो एक है कि कंपनी के अंदर के जो मैनेजिंग डायरेक्टर है उनके तरफ से जो अभी इंटरव्यू में बातें कही गई है उसके बारे में। देखिए यहाँ पर आपको नज़र आएगा जो इंटरव्यू लिए जाते हैं अलग अलग चैनलों पे, तो उनके अंदर यहाँ पर एक कन्वर्सेशन के अंदर देखिए डिक्सन टेक्नोलॉजी के जो एमडी है मिस्टर अतुल लाल, उन्होंने क्या बताया। देखिए target of up to sixty to seventy thousand crore rupees for the further income, company focus on business expansion experience जो है दोस्तों, इसका तो फ़ायदा अच्छे पर्सन का मिलेगा ही, इसलिए तो एक्सपांशन किया जा रहा है। साथ ही देखिए यहाँ पर जो एक्सपांशन हो रहा है उसके अंडर जो भी खर्चे वगैरह रहेंगे वो यहाँ पर डेप लेकर नहीं है। देख लेना, आपको नजर आएगा business expansion will not increase debt. जो भी एक्सपांशन होगा उससे क्या हम यहाँ पर कर्जा नहीं लेने वाले ना कर्जा बढ़ाने वाले। ये खुद अतुल लाल जो दोस्तों यहाँ पर आपको बता दो एमडी है, कंपनी के मैनेजिंग डायरेक्टर है, उन्होंने यहाँ पर इंटरव्यू में बताया है। और आप यहाँ पर देखिए मैनेजमेंट जो प्रेजेंट करता है कंपनी के अंदर की चीज़ें वो आप समझिए। टारगेट क्या है इनका, यहाँ पर 16 से 17 थाउजेंड करोड़ रुपीस यहाँ पर देख लीजिए फर्दर इनकम रहेगी और फोकस भी काय पर है तो कंपनी का बिजनेस एक्सपांशन पर। तो ये चीज़ें क्या बताती है कि कंपनी का जो अपना प्लान है वो फिक्स है। ये छोटी मोटी चीज़ें गिरावट वगैरह ये चलता रहेगा, बट कंपनी लंबे समय में जो अपने को यहाँ पर करना है वो करना चाहती है, वो करना स्टार्ट भी कर दिया है और कमाई कर कर भी दिखाएगी। अब आपकी बारी है कि आप क्या कर रहे हैं। और यहाँ पर देखिए इसमें आपको ऐसे भी टारगेट देखने को मिलेंगे, मैं आपको दोनों ही पॉइंट बताऊंगा। यहाँ पर देखिए इसका थोड़ा एक डाउन ट्रेंड वाला भी टारगेट बताया गया, बट ये टारगेट के तो नज़दीक अभी चल ही रहा है स्टॉक, इसमें कोई शक नहीं है। बट पॉजिटिव टारगेट ये है कि 4400 और 4000 प्लस ये स्टॉक आपको परफॉर्म कर कर दिखाएगा। अभी इसमें आपको पता भी है कि कंपनी ने जो रिजल्ट दिखाया आपने उसमें परफॉर्मेंस ठीक था, बहुत ही ज़बरदस्त तरीके से। और यहाँ पर इसकी जो ग्रोथ सबसे अच्छी दिखाई दी हमें वो दोस्तों कंपनी के रेवेन्यू में, बोलते तो कंपनी का जो रेवेन्यू बढ़ा इसका मतलब है कि सेल्स यहाँ पर डिक्सन टेक्नोलॉजी की बढ़ रही थी और इसमें आप बेनिफिट ले सकते हैं। आने वाला फ्यूचर बहुत ही ब्राइट रहेगा और इसमें यहाँ पर पैसे भी बनेंगे। यहाँ पर आपको खाली समय देना आना चाहिए। और डिक्सन टेक्नोलॉजी एक ऐसी कंपनी है लाजवाब जो मोबाइल मैन्युफैक्चरिंग के मार्केट में बहुत बड़ा वेटेज रखती है। साथ ही home appliances, security camera, medical के जो भी यहाँ पर इलेक्ट्रॉनिक प्रोडक्ट होते हैं, देखिए पॉपुलेशन कम नहीं हो रही है, कस्टमर जो होते हैं जो यहाँ पर कंज्यूम करने वाले लोग हैं वो कम नहीं हो रहे, लगातार पॉपुलेशन बढ़ रही है और उसकी ज़रूरत पूरे वर्ल्ड में है। ये कंपनी ऐसा नहीं कि खाली इंडिया में ही बेचने वाली है माल, बिल्कुल नहीं है, पूरे वर्ल्ड में अपना एक्सपांशन चालू है इनका। और इसलिए कह रहा हूँ कि आप यहाँ पर इस पर नज़र रखिए।
कभी ऐसा होगा दोस्तों कि आपके हाथ को भी ये शेयर आएगा नहीं, जैसे पहले इसने कर कर दिखाया वैसा ही रिटर्न आपको आने वाले समय में देगा। थोड़ा धीरे धीरे इसमें आप यहाँ पर इन्वॉल्व होने की कोशिश करना, जितना कम प्राइस पर आपके पास क्वांटिटी रहेंगे उतना आपको बेनिफिट इसमें मिलेगा। Thank you so much. Video अच्छा लगा हो, मेरे यहाँ पर एफर्ट पसंद आए हो तो ही दोस्तों लाइक सब्सक्राइब करना। Thank you.